अस्सलाम वालेकुम my to family, कैसे हैं आप सब लोग? होपफुली सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज के व्लॉग में जी मैं आपसे एक बहुत ही ज़बरदस्त सी, बहुत ही डिलीशियस सी गाजर के हलवा की रेसिपी शेयर करूँगी, वो भी मामा के हाथों की बनी हुई। दस मिनट में ये Gajar Ka Halwa बन जाता है। इसके अलावा एक बहुत प्यारा सा आपको steam iron का रिव्यू भी देने लगी हूँ। तो एक तरह से ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव रहेगी, फुल आपने वॉच करनी है। तो स्टार्ट करते हैं जी अपना आज का व्लॉग। यहाँ पर मैंने लिए कुछ गाजरें जिनकी स्किन मैंने हटा दी थी। अब इनको ना इस तरह बड़े बड़े टुकड़ों में काट देंगे, क्योंकि Gajar Ka Halwa हम कुकर में बना रहे हैं, इसी वजह से ना इसके बड़े बड़े टुकड़े हमने इस तरह से कर दिए हैं। Gajar Ka Halwa वाहिद ऐसी डिश है जो मुझसे कभी भी अच्छी नहीं बनती, क्योंकि मैं क्रश करके डालती हूँ, पतीले में बनाती हूँ तो अच्छा खासा मेरा टाइम लग जाता है। तो मामा आज बनाई थी, मैंने सोचा उनकी वीडियो भी शूट कर देती हूँ और साथ उनसे सीख भी लूँगी। यहाँ पे हमने सारी गाजरें कुकर में डाल दी हैं, तीन से चार इलायची तोड़ के डाल दिए और साथ ही एक गिलास दूध का डाल दिए और एक गिलास जो है वो पानी का भी डाल दिए। पानी आप स्किप भी कर सकते हैं क्योंकि गाजरें अपना पानी भी छोड़ देती हैं ना, तो अगर आप नहीं डालना चाहें तो ना डालें। और साथ ही शुगर डाल दिए, शुगर थोड़ी कम ही डालें क्योंकि आजकल गाजरें बड़ी मीठी वाली आ रही है ना, तो ज़्यादा शुगर डालने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे कुकर को बंद कर दिए, तकरीबन इसको 10 मिनट का टाइम देंगे। दूसरी तरफ यहाँ पे हम गाजर के हलवे के लिए खोया रेडी करेंगे, कोई बाज़ार वगैरह से मंगवाने की ज़रूरत नहीं है, दो मिनट में ये बन जाता है। यहाँ पे एक पतीले के अंदर तकरीबन दो ग्लास दूध के डाल दिए, दूध को बॉयल होने के लिए रख दिया। जैसे ही थोड़ा सा बॉयल हो जाएगा तो फिर फ्लेम ऑफ कर देंगे, थोड़ा सा इसको ठंडा कर देंगे, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना, बस थोड़ा सा गर्म हो तो इसके अंदर टू टेबल स्पून सिरका डाल देंगे और फ्लेम ऑन कर देंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे, इसको स्टेयर करते रहना है। तकरीबन एक या दो मिनट का टाइम लेगा। एक या दो मिनट में जो है ना वो खोया अलग हो जाएगा, पानी जो है वो साइड पर हो जाएगा। अब इसको जो है ना वो कोई निचोड़ने या प्रेस करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपने इसको जो है वो स्टेन कर देना है, खोया बिल्कुल अलग हो जाएगा। यहाँ पे लास्ट में ना इसके ऊपर एक गिलास ठंडा पानी डाल के इसको स्टेन कर दिया। ठंडा पानी डालने से ये होता है ना कि जो सिरके की एक खटास होती है, खट्टापन होता है, वो खोए से ख़त्म हो जाता है। और यहाँ पे देखिए हमारा ज़बरदस्त सा खोया हो गया रेडी। अब जो पानी बच गया इसको आपने वेस्ट नहीं कर देना, इससे आप आटा गूंद लें, बहुत मज़े की रोटियाँ बनती हैं, बहुत सॉफ्ट सी रोटियाँ बनती हैं। दूसरी तरफ यहाँ पे हमने प्रेशर कुकर खोल दिया है, तकरीबन इसको भी दस मिनट हो चुके हैं, लेकिन अभी देखें इसके अंदर फिर भी पानी है। इसी वजह से स्टार्ट में मैंने आपसे कहा था कि आप पानी को स्किप कर दें, दूध भी इसके लिए काफ़ी है। तो यहाँ पे हमने चम्मच से इसको प्रेस कर दिया है, देखें गाजरें कितनी सॉफ्ट हो गई हैं। अब इसको दो से तीन मिनट तक आपने इसी तरह प्रेस करते रहना है ताकि सारी जो गाजरें हैं वो सॉफ्ट हो जाएं।
जब आप प्रेशर कुकर खोलते हैं ना तो अगर इसके अंदर पानी बहुत ज़्यादा है ना तो आपने फ्लेम को थोड़ा सा ज़्यादा रखना है ताकि पानी इसके अंदर से बिल्कुल ड्राई हो जाए और फिर बाद में इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पकाते रहना है। अब दूसरी तरफ यहाँ पे मैंने कुछ नट्स लिए, बादाम लिए, अखरोट लिए, साथ ही पिस्ता लिए और साथ ही जो है वो नारियल का पाउडर लिए। फ्रेश नारियल लेकर उसी टाइम मैंने उसका पाउडर बना दिया था। नारियल इसमें बहुत मज़े का लगता है, फ्रेश वाला लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब यहाँ पे देखें हलवा जो है ना उसमें से पानी बिल्कुल ड्राई हो चुका है। अब यहाँ पे दूसरी तरफ मैंने कढ़ाई लेके इसके अंदर घी डाल दिया है। अगर आप देसी घी डालेंगे ना तो देसी घी में इसका टेस्ट बहुत मज़े का होता है। मामा ने लास्ट टाइम दावत में जो Gajar Ka Halwa बनाया था ना तो देसी घी में बनाया था तो बहुत मज़े का था। अभी हमारे पास अवेलेबल नहीं था तो हमने सिंपल घी डाल दिए। उसके बाद सारे नट्स इसके अंदर डाल दिए और इसको जो है ना वो फ्राई कर दिए। नट्स वैसे भी सिंपल लोग डाल देते हैं बग़ैर फ्राई के, लेकिन बग़ैर फ्राई के ना उसमें टेस्ट नहीं आता, क्रिस्पी नहीं होते, थोड़े से क्रिस्पी हो जाते हैं इस तरह डालने से। तो फ्राई करके आधे जो है वो गार्निशिंग के लिए रख दिए और आधे जो है ना इसमें फ्राई करके ऊपर से इसके अंदर Gajar Ka Halwa डाल दिया। यहाँ पे बस इसे दो मिनट तक अच्छे से मिक्स कर देंगे। उसके बाद इसके अंदर नारियल का पाउडर चला जाएगा, उसको भी यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर दिया और बिल्कुल एंड पे जो है ना इसके अंदर खोया चला जाएगा। हाफ खोया मैंने इसके अंदर डाल दिया और हाफ खोया जो है गार्निशिंग के लिए रख दिया। आप खोया बनाकर फ्रीज़ भी कर सकते हैं तकरीबन एक महीने के लिए। एक महीने आराम से ही आपका चल जाता है। वैसे बनाना बहुत ईजी है, दो मिनट में बन जाता है। फ्रीज़ ना करें, फ्रेश बनाएँ तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। यहाँ पे मज़ेदार सा गर्मा गर्म हलवा हो गया रेडी। अब इसे डिश आउट कर देंगे। लास्ट टाइम जब मामा ने बनाया था ना तब मैं और मेरे हस्बैंड मानसेरा आ रहे थे, तब उन्होंने दावत में बनाया था और इतना मज़े का बनाया था, देसी घी में बनाया था। तो हस्बैंड को इतना पसंद आया था, तब वो मुझे यही कह रहे थे कि मामा से आपने सीख लेना है और मुझे बिल्कुल ऐसे ही बना के देना है। तो इसी वजह से आज मैंने उनसे सीखा भी और वीडियो भी बनाई। वैसे बहुत से लोग इसको कुकर में बनाते रहते हैं, लेकिन अगर कुछ लोग नहीं बना रहे या फर्स्ट टाइम मेरी ये वीडियो देख रहे हैं ना तो आपने इस डिश को लाजमी ट्राई करना है। आप यकीन जाने आपको ये हलवा बहुत पसंद आएगा, बहुत मज़े का बनता है। दावतों में भी बना सकते हैं, इसके अलावा आप बच्चों के लिए बना सकते हैं। बच्चों के लिए ये डिश बहुत ज़्यादा हेल्दी रहेगी। और लास्ट में यहाँ पे मैंने अगेन इसके ऊपर सारे नट्स वगैरह डाल दिए, नारियल डाल दिया, थोड़ा गार्निशिंग के लिए, इसको अच्छी लुक देने के लिए। Gajar Ka Halwa तो आपने देख लिया, लेकिन जो नेक्स्ट क्लिप है वो आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको steam iron का एक छोटा सा रिव्यू देने लगी हूँ। ये steamiron मैं फ़र्स्ट टाइम यूज़ कर रही हूँ मामा के घर, और ये आयरन मुझे इतनी पसंद आई थी ना, मैंने कहा क्यों ना इस पर प्रॉपर वीडियो बनाई जाए, आप लोगों से भी शेयर की जाए ताकि आप लोगों को भी इससे कुछ फ़ायदा हो। तो सबसे पहले इसकी कंपनी की बात करते हैं। ये आर एफ कंपनी की है, मेड इन चाइना है। वेट की बात की जाए तो बहुत कम वेट, मीन्स के ना होने के बराबर इसका वेट है। वायर की बात की जाए तो इसके साथ बहुत ही लार्ज सी और मजबूत सी वायर आती है। हमारी पुरानी स्त्रियाँ देख लें, उनकी वायर अक्सर ख़राब हो जाती है, तो इसमें ये वाला सीन नहीं है, इसकी वायर बहुत अच्छी है। और सबसे पहले यहाँ पे देखें इसके ऊपर एक लिड लगी हुई है और इसको जैसे ही हम ओपन करेंगे तो यहाँ पे एक वाटर टैंक लगा हुआ है नीचे, इसके अंदर हम लोग पानी की फिलिंग करेंगे। और पानी की क्वांटिटी कितनी होनी चाहिए यहाँ पे साइड पे आपको लेवल ऑफ इंडिकेटर नज़र आएगा। ये जैसे ही फिल हो जाएगा तो इसका मतलब है कि पानी जो है ना हमारा पूरा हो गया है। अब यहाँ पे पानी को फिल करके इसकी जो लिड है वो क्लोज़ कर देंगे।
साथ ही यहाँ पे नीचे थर्मोस्टेट लगा हुआ है, यहाँ से आप हीट को एडजस्ट कर सकते हैं, यानी आपने कितना इसको ठंडा रखना है या फिर कितना इसको गर्म रखना है। इसके अलावा यहाँ पे आप देखें आपको फ्रंट पे एक वाइट कलर की बिल्कुल छोटी सी ना नोज़ल नज़र आएगी। इसमें छोटे छोटे होल बने हुए हैं और इसमें से पानी का शावर स्प्रे निकलता है। आप जब ऊपर से इस तरह बटन प्रेस करते हैं ना, ये जो ऊपर आपको बटन नज़र आ रहा है, इस तरह प्रेस करते हैं तो इसमें से जो है वो सारा शावर निकलता है और यानी पानी निकलता है कपड़ों पर। और जिन कपड़ों पर बहुत ज़्यादा सिलवटें होती हैं तो बस जैसे ही आप प्रेस करेंगे तो वहाँ पर एक स्टीम बनना स्टार्ट हो जाएगी और सारी सिलवटें ख़त्म हो जाएंगी। यानी इसका एक फ़ंक्शन ये भी है। अच्छा, आप कुछ ऐसे कपड़े जिनको आप पानी नहीं लगाना चाहते, यानी बिल्कुल ड्राई प्रेस करना चाहते हैं, तो यहाँ पे ऊपर आप देखें एक सेलेक्टर लगा हुआ है, इससे आप स्टीम को कम कर सकते हैं। अब जो जीन्स होती हैं या फिर कुछ ऐसे कॉटन के ड्रेसेस होते हैं, आप उनको स्टीम थोड़ी सी देना चाहते हैं तो आप इसको वन पे रख दें। या फिर आपके जो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव कपड़े होते हैं, यानी आप चाहते हैं कि उसको स्टीम बहुत कम अमाउंट में मिले, तो आप इसको टू पे रख दें। अच्छा, मर्दों के जो ड्रेसेस हैं ना वो प्रेस करते हुए बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है, स्पेशली उनके कॉलर्स, उनके स्लीव्स और शर्ट की जो बैक साइड वाला एरिया होता है ना वो तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है, क्योंकि वहाँ पे बटन्स लगे होते हैं तो वो जो है ना सारे बटन्स भी ख़राब हो जाते हैं। तो आपने क्या करना है कि आयरन को बिल्कुल दूर से पकड़ना है, यानी थोड़ा फासला रखना है और फिर स्टीम देनी है, सारी सिलवटें ख़त्म हो जाएंगी। इसका सबसे अच्छा फंक्शन मुझे यही लगा था, यानी आपने जो है वो आयरन को कपड़े के साथ टच ही नहीं करना, दूर से उसको स्टीम दे दें तो एकदम से जो है ना वो बिल्कुल सिलवटें जितनी भी होंगी ना उसकी सारी की सारी ख़त्म हो जाएंगी। इस आयरन की मज़े की बात यह ना कि आप बिल्कुल स्ट्रेट नीचे भी रख सकते हैं, वरना जो हमारी पुरानी आयरन होती हैं उनको हम लोग जो है ना वो एकदम से ऊपर रखते हैं क्योंकि वो एकदम से कपड़े के साथ चिपक जाती हैं। तो इसमें से स्टीम निकल रही होती है, इसमें ये वाला मसला नहीं होता। ऊपर रखना चाहें तो उस तरह भी रख सकते हैं अगर पानी का लेवल थोड़ा सा डाउन हो जाए। उसके बाद इसके अंदर यहाँ पे पावर शॉट का बटन आ जाता है, इसको प्रेस करके जो आयरन है उसको वर्टिकल पोजीशन में ले आएंगे। वर्टिकल पोजीशन में इसलिए क्योंकि जो ड्रेसेस हैंग किए होते हैं या जो कोट वगैरह होते हैं या कर्टन्स ही कर लें तो उसको हम लोग इस तरह थोड़े से फासले पे रख के स्टीम दे सकते हैं। इस तरह जो सारी सिलवटें होती हैं ख़त्म हो जाती हैं। आप किसी भी ब्रांडेड शॉप पे चले जाएँ ना तो वहाँ पे आप उन, उनके पास देखें एक स्टीम रॉड होता है जिसके आगे हैंडल लगा हुआ होता है, तो वो इस तरह दूर से, यानी कपड़े के साथ टच नहीं करते, दूर से इस तरह उसे प्रेस कर रहे होते हैं तो देखें उसकी सिलवटें किस तरह ख़त्म हो जाती हैं। तो यही वाला फंक्शन जो है इस आयरन के अंदर भी है। इसके अलावा एक मज़े का इसका फ़ीचर ये है कि आपको ये टेंशन नहीं होती कि ये हमारे कपड़ों के साथ चिपक जाएगी, आप इसको जितना ज़्यादा करें कम करें ये ख़तरा बिल्कुल भी नहीं होता। वरना जो हमारी पुरानी आयरन है उनको देख लें कि हमें हम थोड़ी सी हीट उसकी ज़्यादा करते हैं तो एकदम से जो है ना वो हमारे कपड़ों के साथ चिपक जाती है, कपड़े जल जाते हैं। इसकी जो प्लेट्स होती हैं वो I think इसको एक्रेलिक कहते हैं, इस तरह की प्लेट्स उन्होंने लगाई होती हैं कि वो कपड़े के साथ चिपकती नहीं है।
यही था मेरा छोटा सा व्लॉग। होप्स हो कि आपको अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए व्लॉग के साथ। अल्लाह हाफिज़।